हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Bandhan Studio पे और मैं हूं भारत। आज की इस वीडियो में हम Adobe Photoshop का जो नया वर्जन आया है 2021, तो इसकी हम सेटिंग कैसे कर सकते हैं। बाज़ दफ़ा हमारी सी ड्राइव फुल हो जाती है या ऐसा होता है कि हमारा जो Photoshop है वो क्रैश होने लग जाता है, हैंग होने लग जाता है। तो आज हम वही सेटिंग करेंगे ताकि हमें काम करते वक्त दिक्कत ना हो। तो सबसे पहले आपने जाना है एडिट के अंदर, Preferences के अंदर, यहाँ पे आपको मिलेगा जर्नल। अगर इसका शॉर्टकट देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है कंट्रोल प्लस के। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो पहले आपके पास जर्नल में ये खुलाएगा, ठीक है। यहाँ पे सारा कुछ लिखा हुआ है, अपडेट, जो जो आपको ऑप्शन चाहिए आप वो कर सकते हो, ठीक है। तो इसको कैसे इस्तेमाल करना है, क्या क्या सेटिंग करनी है, तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए। यहाँ पे देखें इंटरफेस है। अभी यहाँ पे मेरा ये आप देखें सारा वाइट है। अगर मैं यहाँ पे करूँ तो ये और वाइट हो जाएगा, यहाँ पे करूँ तो थोड़ा सा डार्क, यहाँ पे और डार्क, और यहाँ पे बिल्कुल डार्क, ठीक है। अक्सर आपने देखा होगा ये चीज़। यहाँ पे देखें फ़ॉन्ट का साइज़ जो आप लिखते हैं या काम करने में आपको छोटा बड़ा जो साइज़ चाहिए वो चेंज कर सकते हैं। यहाँ आप इंग्लिश ही रहेगा। और यहाँ पे देखें वर्क इसमें, तो यहाँ पे ऑटो पैनल वगैरह आइकन देख लें, जो जो चीज़ें आपको चाहिए हैं अपने हिसाब से उनको एडजस्ट करते जाएं, क्योंकि मैंने कुछ ही करनी होती है अपने काम को लेकर, ठीक है। देखें यहाँ पे एक चीज़ ये है zoom with scroller wheel. Mouse के अंदर जो हमारा एक व्हील लगा होता है उससे भी आप जूम कर सकते हो, तो उसके लिए आपको ये चेक कर देना है, क्योंकि जब इसकी हम सारी सेटिंग कर लेंगे तो फिर हम देखेंगे कि ये कैसे वर्क करता है। उसके बाद यहाँ पे देखें हिस्ट्री है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मीटा चॉइस ओनली सीजन, जिस हिसाब से आपको चाहिए वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा जो है वो ही रहने दें। हेडिंग फाइल में यहाँ पे देखिए कैमरा रॉ की परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हो। और यहाँ पे एक मेन चीज़ है कि रिकवरी की इंफॉर्मेशन जो होती है, जो भी आप काम करते हो वो कितनी देर बाद सेव होना चाहिए, तो यहाँ पे आपने उसको पाँच मिनट कर देना है, क्योंकि बाद दफ़ा अगर आप कोई शीट बना रहे हैं और उस पर आधा घंटा कंटिन्यू काम कर रहे हैं तो वो खुद ब खुद सेव करता जाएगा, और जब आपका सिस्टम बंद हो के स्टार्ट होगा तो वो वर्क आपका फिर से उठा लेगा, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे देखो नीचे एक्सपोर्ट, तो यहाँ से आप अपने हिसाब से कोई भी रख सकते हो कि जो ट्रांसफार्मर हो वो कौन सी हो। तो यहाँ पे पीएनजी है तो पीएनजी रहने दें। यहाँ पे देखें जो मेन चीज़ है यहाँ पे अक्सर लोग क्या करते हैं कि रैम देते ही नहीं है, जो भी ऑटो उठा लेता है, ठीक है। देखो अभी मेरे सिस्टम में बारह जी बी रैम है, तो यहाँ पे कितनी दी हुई है, छः। तो कोशिश करें अगर आप सिर्फ Photoshop चला रहे हैं तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा के रखें ताकि आपको काम करने में दिक्कत ना आए, ठीक है। तो मैं यहाँ तक रखता हूँ। उसके बाद एक मेन चीज़ जो अक्सर आती है जब हमारी सी ड्राइव फुल हो जाती है तो क्या करते हैं कि हमारा कोई वर्क नहीं हो पाता, तो उसके लिए आप डी ड्राइव को साथ में सिलेक्ट कर लें ताकि जब भी हमारी सी ड्राइव फुल हो तो वो खुद ब खुद डी ड्राइव में डेटा आना शुरू हो जाए और हमारा काम करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। उसी तरह से यहाँ से आप कोई भी उनके कलर वगैरह पेंट करते वक्त अक्सर हमने देखा है कि हमारा कोई कलर आता है वो रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से पिक्सल सेलेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन रेगुलेशन अगर आप तीन सौ करना चाहते हैं तो यहाँ पे तीन सौ कर दें। नेक्स्ट टाइम जब भी आप न्यू पेज लेंगे तो उनकी रेगुलेशन तीन सौ पे ही खुलेगी। यहाँ पे देख लें हेडिंग लाइनें जो भी आपको कलर चेंज करने हैं जिस हिसाब से रखने हैं। नीचे है plugin, show all plugin gallery and group name, इसका ऑन कर दें, ठीक है। उसके बाद टैब, ठीक है, और है थ्री डी। तो ये सारा कुछ बाकी आगे आए बिल्कुल ठीक है। इसी तरह से आपने जो है इसकी सेटिंग कर लेनी है और जैसे ही ये आपकी सेटिंग हो जाए तो आपने ओके कर देना है। अभी देखिए मैं माउस से इसको जूम इन आउट कर रहा हूँ, ये देखें, क्योंकि अगर वो हम निशान पहले क्लिक नहीं करते तो वो कभी भी नहीं होता। मैं आपको दिखा देता हूँ टूल, ये जूम, ये देखो अगर यहाँ से मैं कर अब नहीं हो रहा, मैं माउस से कर रहा हूँ नहीं हो रहा, ठीक है। और अगर फिर से हम वहाँ जाते हैं, ठीक है, और टूल में गए, ओके किया, ये देखिए अभी हो रहा है। तो ये छोटी छोटी सेटिंग है, अगर आप ये Photoshop में कर लोगे जो लेटेस्ट वर्जन है Photoshop 2021, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई चीज़ के साथ। Thank you so much my all friends.